गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की Worksheet नंबर 20, जो कि Class 8 के लिए है। सब्जेक्ट आपका मैथमेटिक्स है। डेट है 3 दिसंबर 2020। आप अपना नेम अपनी क्लास टीचर का नेम लिख लेंगे। आज हम स्क्वायर रूट ऑफ डेसिमल्स पढ़ेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। Let's look at decimal number 45.876। तो आपको इस नंबर को देखना है। जो आपका नंबर है 45.876, इसके जो इस साइड का पार्ट है या इस साइड का आप बता सकते हैं, वो डेसिमल पार्ट है क्योंकि वो डेसिमल के बाद लग रहा है। और ये जो आपका इस साइड का पार्ट है वो इंटीजर पार्ट है क्योंकि ये डेसिमल, डेसिमल से पहले लग रहा है। सो द लेफ्ट साइड, ये जो आपकी लेफ्ट साइड है, जो आपके डेसिमल से लेफ्ट साइड हो वो आपका इंटीजर पार्ट हो जाएगा और जो राइट साइड हो वो आपका डेसिमल पार्ट हो जाएगा। आप डेसिमल को ध्यान में देख के रखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। आगे देखते हैं, to find the square root of decimal number keep some rules in your mind. अब आपको डेसिमल नंबर का स्क्वायर रूट फाइंड करने के लिए कुछ रूल्स होते हैं, उसको अपने दिमाग में बिठा लेना है। Make pair of integer part and decimal part separately. आपको जो आपका नंबर है जैसे 45932 दे रखा है नंबर आपका, तो आपको इसके पेयर बनाने हैं। तो आप ये डेसिमल के इधर से बनाएंगे पेयर, तो आपके दो नंबर के एक पेयर बनेंगे। अगर आपका इस नंबर के पीछे कुछ नहीं है तो आप ज़ीरो लगा सकते हैं, तो ये एक पेयर बन जाएगा। फिर इसमें भी पेयर बना सकते हैं। अगर आपका नंबर ये 4 नहीं है तो आप पेयर नहीं बनाएंगे बिकॉज 5 ओनली 1 है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया है, 5 में पेयर का साइन नहीं लगेगा क्योंकि ये अकेला है और आप यहाँ पे 0 नहीं लगा सकते हैं, ये बताया गया इसमें। Making pair start from decimal for integer as well as decimal part. आपको जो मैंने बताया कि डेसिमल में भी आपको पेयर बनाने हैं और इंटीजर में भी बनाने हैं। Put bar on the pair for convenience, जैसे हमने बार करा पेयर के लिए, हमने जो बार बनाया, जैसे हमने 25.236 पे हमने जो बार लगाए, इसे हम बार कहते हैं, या हम ऐसे भी शो कर सकते हैं इसे। Now find the square root of number. अब आपको इसको स्क्वायर रूट निकालना है, तो स्क्वायर रूट निकालने के लिए हमें अब यहाँ पे दिया गया है एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, पहले इसे पढ़ते हैं। Let's express the number 45.876 in the term of pair. अब इन्हें टर्म पेयर ऑफ टर्म पे डालते हैं हम, तो 45 है हमारा। हमें सबसे पहले फर्स्ट एक इंटीजर पार्ट, सबसे पहले हमें इंटीजर पार्ट लेना है। Start pairing from its unit place, हमें इसके यूनिट प्लेस से लेना है। यूनिट प्लेस 5 हो जाएगा, तो यूनिट प्लेस से एक बार लगाएंगे। नाउ टेक डेसिमल पार्ट, अब आपको डेसिमल पार्ट लेना है जो कि 0.876 है। उसमें start pairing from decimal side, अब आपको डेसिमल साइड से पेयर लगाना है क्योंकि हमारा ये आप देख सकते हैं डेसिमल साइड यहाँ से हो जाएगी तो ये हमारा एट सेवन पे लग जाएगा, पर सिक्स पे नहीं लग पाएगा, पर तो हम सिक्स के आगे ज़ीरो लगा देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। After apply the rules number look like a अब जब आप ये सारे रूल्स अप्लाई कर लेंगे अपने नंबर से तो आपका नंबर ऐसा दिखेगा। फोर्टी फाइव पे बार लगा होगा, एटी सेवन पे बार और सिक्सटी, because हमारा सिक्स था तो हमने ज़ीरो इसलिए लगाया क्योंकि एक पेयर बन जाए। अब है आपके कुछ क्वेश्चंस, तो इन क्वेश्चंस को करते हैं। Find square root of two point seven two two five. अब आपको ये जो नंबर है, आपको ये आपको पता ही है कि हम डेसिमल के बाद के नंबर को हम थाउजेंड में नहीं पढ़ते हैं, ओनली नंबर्स को पढ़ते हैं। Make pair the number using bar, और आपको इसके बार बनाने हैं नंबर्स को यूज़ करके। तो आपने जैसे बना ली है, आप देख सकते हैं टू का पेयर नहीं बना है क्योंकि टू पेयर में नहीं है। अगर हम टू के आगे ज़ीरो नहीं लगा सकते क्योंकि ये इंटरनल पार्ट है हमारा। अगर हमारा डेसिमल पार्ट होता और हमारा फाइव के आगे लगाना होता तो हम लगा सकते थे, बट हम इंटरनल पार्ट में नहीं लगा सकते। तो ये हमने नंबर दे दिया। आप सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, स्टेप टू आपको करना है, सॉल्व करेंगे आपका नंबर हो जाएगा। अब आप देखेंगे टू को सबसे पहले आप सॉल्व करेंगे। टू को किसी ऐसे नंबर से आपको डिवाइड करना है जिसका स्क्वायर रूट आपका टू से कम हो या टू ही हो। तो टू का कोई टू तो कोई स्क्वायर नंबर है ही नहीं, तो हम वन को करेंगे, वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। और जो आपका वन यहाँ पे आप लिखेंगे वो भी आप यहीं पे भी लिखेंगे। फिर आपका टू को वन से माइनस करेंगे वन आएगा, सेवेंटी टू फिर नीचे लिखेंगे पॉइंट सेवेंटी टू रख दिया हमने यहाँ पे जैसे आपका लिखा गया। फिर आपका आपके यहाँ के वन थे उसे हम वन प्लस वन करेंगे तो यहाँ आपका टू लिख दिया। फिर आपको टू को ऐसे नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना है जिसको आप से यहाँ पे भी मल्टीप्लाई उसी नंबर से करोगे, यहाँ पे भी उसी नंबर से करोगे। जैसे मैंने टू को टू से करा है और अगर आपका थ्री है तो आप थ्री से थ्री को ही करेंगे तो आपका वन सेवेंटी टू आना चाहिए या फिर वन सेवेंटी टू से कम आना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा सिक्स से मल्टीप्लाई करा गया, तो हम एक बार सिक्स से मल्टीप्लाई करके हमारा वन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। हम देखते हैं सेवन से मल्टीप्लाई करने पे क्या इससे कम आ रहा है, तो सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप करेंगे सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और सेवन टू ज़ा फोर्टीन और फोर एट वन एटी नाइन। तो आप देख सकते हैं वन सेवेंटी टू से ये बड़ा हो जाएगा तो हम सिक्स ही लेंगे ट्वेंटी, तो हमारा टू की बाद सिक्स हो जाएगा। टू क्यों आया, वन प्लस वन करके। फिर हम यहाँ पे भी सिक्स लेंगे, मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये वन फिफ्टी सिक्स हमने लिख दिया। और फिर आपका जो नंबर है यहाँ पे वो दोबारा प्लस होगा, जैसे हमने वन प्लस वन करा था वैसे हम ट्वेंटी सिक्स प्लस सिक्स करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा थर्टी टू। और जो आपका सिक्स यहाँ पे है, जो अब मैंने बताया, जो आपका सिक्स यहाँ पे है, वन यहाँ पे, तो पॉइंट के बाद सिक्स लगा देंगे आप, because हमारे जो पॉइंट के बाद नंबर है यहाँ पे। तो ये थर्टी टू हो जाएगा आपका ट्वेंटी सिक्स प्लस सिक्स। अब आपको थर्टी टू के साथ ऐसे नंबर को मल्टीप्लाई करना है जिसका नंबर आपको उसके मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन में भी करना है। तो आपका वन फिफ्टी सिक्स बचेगा। तो आप वन पॉइंट सेवेंटी टू में से वन फिफ्टी सिक्स माइनस करेंगे तो सिक्सटीन बचेगा। ट्वेंटी फाइव कैरी करेंगे तो ये सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अब सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव को आपको ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो आपका सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव से कम हो या इससे जा, इससे इसके बराबर हो। तो हम थ्री टू को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे जैसे आपको मल्टीप्लाई करके दिख रखा है तो ये हमारा थ्री टू फाइव को हम अगर मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से तो हमारा सिक्स ट्वेंटी फाइव यानी यही नंबर आ जाएगा हमारा तो ये कट जाएगा। आगे हम कुछ नहीं करेंगे, अगर ये नहीं करता तो हम आगे और करते तो ये हमारा आगे होता रहता। अगर ये नहीं करता तो ये हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल था। सेकंड है, आप अच्छे से ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। सेकंड है find square root of zero point nine up to three decimal place. अब आपको ज़ीरो पॉइंट नाइन का स्क्वायर रूट निकालनी है और डेसिमल प्लेस में थ्री नंबर्स और लगाने हैं पेयर में। सबसे पहले आप make pair the number using bar. अब आपको पेयर बनाने हैं तो आपको पता है, आपको बताया गया कि इसमें आपको तीन पेयर और बनाने हैं डेसिमल नंबर के बाद। तो पुट फाइव ज़ीरोज़। अब आप डेसिमल नंबर के पास तीन पेयर बनाएंगे तो ये बन जाएगा एक पेयर, ये बन जाएगा दो पेयर और ये बन जाएगा तीन पेयर। तो आपने कितने ज़ीरो ऐड करे, आप जानते हैं आपने पाँच ज़ीरो ऐड करे, नहीं फाइव ज़ीरोज़ ऐड करे। हमें स्क्वायर रूट फाइंड करने के लिए हमें डेसिमल के बाद हमें तीन पेयर बनाने होते हैं। तो अब स्टेप टू करते हैं। तो ज़ीरो नंबर है हमारा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ही लिख देंगे हम ऊपर सीधे। फिर अब आपका नाइन्टी है, नाइन्टी को हम अगर हमारा स्क्वायर रूट नाइन्टी नाइन कोई नाइन्टी तो आ नहीं सकता, तो हम इससे कम नंबर देखेंगे, पर वो किसी का स्क्वायर होना चाहिए। तो नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे एटी वन आ जाएगा। नाइन्टी में से एटी वन माइनस करेंगे नाइन आ जाएगा। ज़ीरो लेंगे जो हमारा पेयर में ज़ीरो है। फिर नाइन और नाइन को प्लस करेंगे तो यहाँ पे आपका एटीन आ जाएगा। यहाँ पे मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई होता है, आप देखेंगे यहाँ पे आपका जो ये दो नंबर होते हैं ये मल्टीप्लाई होते हैं और यहाँ पे प्लस। और फिर आप देखेंगे एटीन में आप ऐसा नंबर ऐड करेंगे और उसी से उसी नंबर से जिस नंबर को आप ऐड करेंगे उसी से मल्टीप्लाई करेंगे जिससे आपका नाइन हंड्रेड या उससे कम आए। तो हम फोर नंबर ले लेंगे, अगर हम फाइव ले लेंगे तो इससे ज़्यादा हो जाएगा। तो ये आप हमारा सेवन थर्टी सिक्स आ जाएगा, इससे माइनस करेंगे आंसर आ जाएगा one sixty four. One sixty four में आप फिर ज़ीरो ज़ीरो लेंगे और ये आप यहाँ पे वन एटी फोर में फोर प्लस करेंगे तो वन एटी एट हो जाएगा। वन एटी एट में भी आपको फिर आपको ऐसा नंबर लेना है जो ऐसा नंबर लेना आपको वन एटी एट में जो इससे वन सिक्सटी फोर को या तो पूरा काट दे या फिर उससे कम हो, तो ये आपका आ जाएगा। अगर आप एट लेंगे तो आपका आ जाएगा one fifteen thousand one hundred four, जो कि इससे कम है। अगर हम नाइन ले लें तो ये इससे ज़्यादा आ जाएगा, तो आप इसे माइनस करेंगे, फिर हम आ जाएगा, हमारा आ जाएगा one thousand two hundred ninety six. तो आप देखेंगे आगे तो कोई पेयर है ही नहीं, तो अब हमारा ये आगे होगा नहीं। और हमें बताया गया था कि डेसिमल के बाद तीन नंबर ही आने चाहिए, तीन नंबर ही आने चाहिए, तो हमारे आंसर जो रहेगा zero point nine forty eight हो जाएगा। तो ये मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। और इसका आंसर आपका रहेगा वन पॉइंट सिक्सटी फाइव, जो कि आपका जो यहाँ पे जो आंसर होते हैं आप यहाँ पे साथ साथ लिखते हैं। आप यहाँ पे आप देखेंगे zero point nine four eight है, तो ज़ीरो पॉइंट तो हमने यहाँ से लिख दिया, नाइन यहाँ पे लिख दिया, जो हमारा यहाँ का नंबर होता है नाइन, यहाँ का नंबर जो हमारा फोर होता है फोर, और यहाँ का नंबर जो एट होता है हम वही लिखते हैं। इसमें भी हमने ऐसे करा था, वन यहाँ पे लिखा था, पॉइंट था उसके बाद तो हमने पॉइंट लगाया था, फिर हमारा सिक्स था, उसके बाद फाइव था, तो ये हम उसके जो नंबर होते हैं वो यहाँ लिखते हैं। तो ये थे हमारे एग्जाम्पल, ये आपने समझ लिए होंगे अच्छे से। अब है हमारे लेट्स डू सम क्वेश्चंस. तो आपको अब क्वेश्चंस करने हैं। Find out the square root of the following decimal number up to the three decimal places. अब आपको इसके डेसिमल प्लेसेस पे थ्री पेयर्स बनाने हैं, तो जो हम अभी आंसर्स में करेंगे, और आपको ये इनके स्क्वायर रूट फाइंड करना है। तो आंसर करते हैं। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन है आपका twenty three point four five three. तो ये आप इसमें पेयर बना लेंगे, पहले तीन पेयर बनाएंगे, तो आप इसमें ज़ीरो ऐड कर देंगे, ज़ीरो ऐड कर देंगे, जैसे यहाँ पे मैंने कर दिया है। अब आप इसे करेंगे ट्वेंटी थ्री को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे जो इससे या तो इसके हो या इससे कम हो, तो हम इसे फोर से करेंगे, तो फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन आ जाएगा। ट्वेंटी थ्री को सिक्सटीन से माइनस करेंगे, आप फोर यहाँ पे भी लिख देंगे, माइनस करेंगे सेवन आ जाएगा, फोर्टी फाइव यहाँ पे लिख देंगे, एट फोर और फोर को प्लस करेंगे एट आ जाएगा। अब आपको एट को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो या तो उसके यहाँ इसके प्लेस पे भी एट हो और इस प्लेस पे भी एट हो, या उस या सेवन भी ले सकते हैं, सिक्स भी ले सकते हैं। तो हमने फोर्टी फाइव यहाँ पे कैरी करा, तो सेवन फोर्टी फाइव का हम एट, हमने यहाँ पे नंबर एट ले लिया, तो सेवन ट्वेंटी फोर से माइनस करेंगे, क्योंकि एटी एट को हम एट से मल्टीप्लाई करें तो सेवेंटी सेवन ट्वेंटी फोर आ जाएगा, और एट हम यहाँ पे यहाँ लिख देंगे, तो हम यहाँ लिख देंगे, आगे करेंगे, फिर हम इसे माइनस करेंगे, माइनस में हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी वन, और यहाँ पे हम थ्री कैरी करेंगे, तो ये हमारा ट्वेंटी वन थर्टी हो जाएगा। फिर हम देखेंगे नाइन्टी सिक्स, एटी एट और एट को प्लस करेंगे हम, तो हमारा नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। अब नाइन्टी सिक्स को आप ऐसे नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना है जो या तो twenty two thousand one hundred thirty के इक्वल हो या फिर उससे कम हो, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए कभी बट। तो हम टू लेंगे, टू प्लेस लेंगे, फिर हम nine nine hundred sixty two को मल्टीप्लाई करेंगे टू से, तो हमारा आ जाएगा one thousand nine hundred twenty four. तो जो कि हम इसे माइनस करेंगे इससे और टू को हम यहाँ पे ऊपर लिख देंगे।
फिर हमारा आ जाएगा टू हंड्रेड सिक्स। अगर हम two thousand one hundred thirty eight को one one thousand nine hundred twenty four से माइनस करेंगे तो टू थाउजेंड सिक्स आ जाएगा और ज़ीरो जो हमारा लास्ट था उसे लेंगे। फिर हम आगे करेंगे। फिर जो हमारा नाइन सिक्सटी टू था उसमें हम टू और प्लस नाइन सिक्सटी टू और टू को प्लस करेंगे तो नाइन सिक्सटी फोर हो जाएगा। फिर उसकी प्लेस में हम नंबर लेंगे ऐसा जो टू हंड्रेड ये आपका जो नंबर है ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड को काट सके, पूरा काट सके। अगर नहीं काट पाए तो हम इसे छोटा नंबर लेंगे तो ये हम ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो nine hundred sixty nine thousand six hundred forty two का अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो हमारा आ जाएगा one nineteen thousand two hundred eighty four. फिर हम इससे माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा one thousand three hundred one sixty. तो ये अब आपके इससे आगे पेयर नहीं है और हमें three degree three decimal places तक ही बोला था तो आपका आंसर आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा four point eight two two. जैसा कि आपको यहाँ ऊपर भी दिया गया है, गिवन है, यहाँ पे आपको आंसर भी लिख सकते हैं। आपका twenty three point four five three का स्क्वायर रूट हो जाएगा फोर पॉइंट एट टू टू। ऐसी आपका सेकेंड एग्जाम्पल है तो आप सेकेंड एग्जाम्पल को जल्दी से समझेंगे। तो ये भी आपका वही नंबर है वन पॉइंट सिक्स सेवन। फिर आपको इसके तीन पेयर बनाने, तो ये एक पेयर बन गया, एक पेयर बन गया, एक पेयर बन गया। फिर आपको इस वन को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो आपका वन ही आए या फिर उससे कम आए। तो ये वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे वन आएगा, वन को वन से माइनस करेंगे ज़ीरो आ जाएगा। फिर आप सिक्सटी सेवन को कैरी लेंगे, फिर आपका जो वन और वन प्लस करेंगे तो टू हो जाएगा। फिर आपको जो आपका यूनिट प्लेस है उसमें ऐसे नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे जो सिक्सटी सेवन के इक्वल हो या उससे कम हो। तो हम टू से मल्टी ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा फोर्टी फोर। तो सिक्सटी सेवन को फोर्टी फोर से माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, जो कि फिर हम लेंगे ज़ीरो लेंगे हम जो हमारा सेकंड डेसिमल प्लेस है। फिर हमारा जो twenty two plus into two था उसमें ट्वेंटी टू प्लस टू करेंगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। और जो हमारी प्लेस है उसमें हम ऐसे नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे जिससे हमारा टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड आए या फिर उससे कम आए। तो हमारा आज हम अगर नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो two thousand two hundred forty one आ जाएगा। अगर हम टेन से करते हैं तो इससे ज़्यादा आ जाएगा, इसलिए हम नाइन से करते हैं। फिर जो हमारा नंबर आ जाएगा उससे माइनस कर देंगे तो फिफ्टी नाइन बचेगा। और ज़ीरो हम जो हमारा लास्ट थर्ड प्लेस है उसका ज़ीरो ले लेंगे। और फिर आप two forty nine plus nine को प्लस करेंगे तो टू फिफ्टी एट आ जाएगा आपका। और आप अब आपको टू फिफ्टी एट में जो आपका फाइव था फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड नंबर है, ऐसे नंबर से आपको मल्टीप्लाई करना है जो आपका इसके नंबर से इक्वल हो या फिर इससे कम हो। तो हम टू से ही मल्टीप्लाई करेंगे दोनों से, तो हमारा आ जाएगा five hundred five thousand one hundred sixty four. तो इसे हम माइनस करेंगे तो seven hundred seven hundred thirty six आ जाएगा, तो जो कि हमारा आंसर भी हो जाएगा।
तो जो आपके यहाँ पे यूनिट प्लेस होते हैं वन, तो वन हमारा ये लिख दिया हमने, टू यहाँ पे ये लिख दिया, नाइन हमने ये लिख दिया और टू हमने ये लिख दिया। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो आप लिख देंगे वन पॉइंट सिक्सटी सेवन का स्क्वायर रूट आप लिख देंगे one point two ninety two nine two. Third question करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है आपका, तो ये आपका थर्ड क्वेश्चन है। ये जो आपकी वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगी तो आप ये इसे खुद करेंगे। ये आपको जैसे मैंने आपको ऊपर समझा दिया है वो आप वैसे ही करेंगे, वैसे ही सेम है। फोर्थ क्वेश्चन को मैं एक बार और बता देती हूँ। तो थर्ड क्वेश्चन का आप आंसर लिख लेंगे सेवेंटी पॉइंट ज़ीरो ट्वेंटी। तो ये आप पूरा सॉल्व करके लिखेंगे, ये पूरा आप सॉल्व करके लिखेंगे। फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन आपका four fifty six point one two three. तो आप इसके पेयर बनाएंगे तीन, तो ये एक पेयर बन जाएगा और फिर आप ज़ीरो ऐड करेंगे तो ये एक पेयर बन जाएगा और ज़ीरो डबल ज़ीरो फिर ऐड करेंगे तो आप थ्री ज़ीरो ऐड करेंगे इसमें, तो ये आपका एक पेयर बन जाएगा। फिर आपका जो फर्स्ट नंबर है फोर, फिर इसको ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम टू से करते हैं, टू टू ज़ा फोर आ जाएगा, तो फोर से फोर कट जाएगा, ज़ीरो हट जाएगा। फिफ्टी सिक्स फिर नीचे हम लेंगे, फिर जो हमारा टू और टू है उसे प्लस करेंगे फोर हो जाएगा। अब फिफ्टी सिक्स लाने के लिए हमको फोर को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो हम फिफ्टी सिक्स से या तो कम हो या फिफ्टी सिक्स ही आ जाए। तो वन को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, तो फोर और वन इंटू वन करेंगे हम, तो ये हमारा आ जाएगा फोर्टी वन ही आ जाएगा। तो ये हम फोर्टी वन को फिफ्टी सिक्स से माइनस करेंगे, आंसर आ जाएगा फिफ्टीन, ट्वेल्व कैरी लेंगे। फिर जो हमारा फोर्टी वन प्लस वन है उसे प्लस करेंगे तो फोर्टी टू हो जाएगा। फिर आपको जो आपका fifteen one thousand five hundred twelve है उसको फोर्टी टू पे आपको ऐसे प्लेस से नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो आपके इसके इक्वल हो या इससे कम हो, तो ये आपका आ जाएगा, आप थ्री नंबर लेंगे तो ये आपकी आ जाएगा one thousand two hundred sixty nine. तो जो कि माइनस करेंगे हम तो आपका आ जाएगा टू फोर्टी थ्री। तो फिर हम तीस का थर्टी कैरी लेंगे, फिर आपका आ जाएगा, तो आप प्लस करेंगे four twenty three plus three को, तो आपका फोर ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। फिर आपको ऐस, ऐसा नंबर लेना है जो इसे पूरा काट दे या फिर इससे कम हो, तो आप फाइव ले लेंगे तो आपका आ जाएगा two thousand twenty one thousand three three hundred twenty five. तो आप इसे इससे माइनस करेंगे फिर तो आपका आ जाएगा, ये आप आंसर आ जाएगा थ्री थाउजेंड फाइव। फिर आप four twenty six four two six five को प्लस करेंगे फाइव तो आपका आ जाएगा फोर टू सेवन ज़ीरो। और फिर आप ऐसे नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे जो इससे पूरा काट दे, तो ये आपका नहीं आएगा, आप इससे कम आएगा तो आप सेवन से कर देंगे तो इससे कम आएगा तो आप इसे फिर माइनस करेंगे। तो आपको इससे आगे प्लेस पे कोई नंबर दे नहीं रखा, तो वरना हम इससे आगे भी कर सकते थे क्योंकि ये पूरा हो जाएगा हमारा। तो ये आपका आंसर यहीं तक आ जाएगा।
तो आप आंसर लिख लेंगे four fifty six point one two three का स्क्वायर रूट हो जाएगा twenty one point three fifty seven या थ्री फाइव सेवन। तो ये आपका आज की वर्कशीट का आंसर था। तो ये आपकी आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। तो आप अच्छे से इसे लिख लेंगे अपनी नोटबुक में। तो मैं आपको एक नंबर देती हूँ नाइनटीन पॉइंट वन टू। इसमें आपको बताना मुझे डेसिमल पार्ट कौन सा है। तो आप मुझे डेसिमल पार्ट बताएंगे, ये है डेसिमल पार्ट या ये है डेसिमल पार्ट। आप डेसिमल को ध्यान में रख के चलेंगे, डेसिमल पार्ट मुझे बताएंगे कौन सा है, जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन ही था, डेसिमल पार्ट बताएंगे आप मुझे इसमें। तो ये आपकी आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। आपको अगर अच्छी लगी हो ये वीडियो, आपके हेल्पफुल हुई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.